Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज हम बनाएंगे ये क्रिएटिव लेआउट। मैंने figma में बनाया है, पूरा प्रोटोटाइपिंग किया है और क्या-क्या ट्रिक्स इसमें यूज़ की हैं आज की क्लास में देखेंगे। इंटरेस्टिंग है, थोड़ी सी प्रीमियम क्लास है आप लोगों के लिए, तो मैं आपसे सिर्फ इतना बोलूँगा ये वीडियो पूरी देखें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। And without any further delay let's get into the classroom. Welcome back. तो सबसे पहले इसमें देखते हैं कि क्या-क्या मेजर फैक्ट्स हैं, क्या-क्या चीज़ें हमें इसमें डिज़ाइन करनी है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो, यहाँ पे आप देखोगे कि ये कलर वाला जो है ये मेजर पार्ट है हमारे लिए, इसको हम डिज़ाइन करेंगे। एंड यहाँ पे एक मूवमेंट है इस मॉडल का, ये मूवमेंट भी हमें करना है और ओवरलैपिंग भी यहाँ पे हो रही है। अगर आप देखोगे टेक्स्ट के और इसके बीच में ओवरलैपिंग भी हो रही है, तो ये सारी कंडीशन हमें डिज़ाइन करनी है। तो किस तरीके से डिज़ाइन होंगी पूरा डिज़ाइन करके देखते हैं। चलते हैं figma में। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ कंटेंट अभी यहाँ पे डाला हुआ है और कुछ भी नहीं है, तो इसको पूरा प्रॉपर डिज़ाइन करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेते हैं आर्ट बोर्ड, ए प्रेस करेंगे और यहाँ पे एक आर्ट बोर्ड लेना है हमें वेब के लिए। तो डेस्कटॉप पे यहाँ पे जाता हूँ एंड यहाँ से हम ले लेंगे 1366 वाला, वो नहीं है लेकिन हम यहाँ पे 14 वाला ले लेंगे। इसको एडिट कर देंगे, इसको हम कर देंगे 1366 एंड यहाँ पे 918 मैं अभी साइज़ कर देता हूँ। हाइट इसकी 918 या 920 आप इसकी कर सकते हो हाइट। सो यहाँ पे हमने एक आर्ट बोर्ड ले लिया पूरा एंड इस कंटेंट को हम इसी आर्ट बोर्ड पर लेके आ जाते हैं क्योंकि इसी पे ही सारा आर्ट बोर्ड पे सेट होगा। अब यहाँ पे जो हमें कलर देना है, पहले बैकग्राउंड पे कलर दे देते हैं। एक पिंक कलर हम दे देंगे यहाँ पे एंड इसके बाद यहाँ पे हम बनाएंगे एक बॉक्स और बॉक्स को कर देंगे सेंटर एंड यहाँ से भी इक्वल कर देंगे एंड यहाँ पे इसके थोड़े से रेडियस हम कर्व कर देंगे। तो यहाँ पर ये एक एलिमेंट तैयार हो गया एंड इसको हम वाइट कर देंगे एंड सबसे पीछे ले जाएंगे कमांड ब्रैकेट के साथ धीरे धीरे, नहीं तो आप मैनुअली भी इसको पकड़ के नीचे ला सकते हो इस तरीके से। तो मैं सबसे नीचे लेके आ चुका हूँ एंड कंटेंट को प्लेस करते हैं। सो एजेंसी नेम हम यहाँ पे लगा देते हैं एंड नेविगेशन कैसे बनाना है वो भी मैंने आपको पहले ही बता दिया था, बट स्टिल दोबारा बता देता हूँ। जैसे अबाउट अस है, यहाँ पे और भी नेविगेशन होंगे, तो 3-4 मैंने ऐसी कॉपी कर लिए रैंडम एंड इन सबको पकड़ के मैंने शिफ्ट ए प्रेस किया और ऑटो लेआउट से मैं इसको एडजस्ट कर पा रहा हूँ। अब ये वाला कैसे बनेगा, इसको मैं यहाँ पे ले आता हूँ एंड शिफ्ट ए प्रेस किया, एक एरिया यहाँ पे बन गया एंड फिल पे जाके मैं इसको ब्लैक कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं इसको एडजस्ट भी कर सकता हूँ, कितना मुझे चाहिए कितना नहीं चाहिए, इस हिसाब से मैं इसको सेट कर सकता हूँ। एंड यहाँ से मैंने इसको कर दिया वाइट एंड वाइट करने के बाद इन सबको मैंने इक्वली अलाइन कर दिया एंड सेंटर भी आप इसको कर सकते हो। तो यहाँ पे हमारा नेविगेशन तैयार है और नीड हेल्प वगैरह को आप यहाँ पे लगा दीजिए एंड स्क्रॉल हमारा सेंटर में रहेगा एंड इसको भी हम सेंटर में दे देंगे पूरे के सेंटर, यानी कि पूरे आर्टबोर्ड के सेंटर, इसको भी मैंने सेंटर कर दिया। एंड ये सारे इक्वली अलाइन तो हैं ही और इंस्टाग्राम इन सबको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। इन तीनों को मैंने पकड़ लिया एंड यहाँ से मैंने इसको अलाइन कर दिया टॉप। तो हमारा यहाँ पे ये बन गया है। थोड़ा सा इसको नीचे लेके आ जाएंगे एंड यहाँ पे एक लाइन है, इसको बाद में देखेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ इसी फॉन्ट की कॉपी और यहाँ पे हम लिखेंगे ऐड सम, इसको अलग रखेंगे एंड यहाँ से मैं इनका फॉन्ट भी चेंज कर लेता हूँ। इसको मैं कर लेता हूँ प्रॉक्सिमा नोवा। ये प्रॉक्सिमा नोवा मैंने कर दिया एंड इसको मैं एक बार और कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखता हूँ मैं कलर, और कलर को हमें बड़ा करना है। तो अगर मैं ऐसे बड़ा करूँगा तो नहीं होगा, मुझे के प्रेस करना पड़ेगा जिससे ये स्केल वाला पैनल आ जाए और स्केल अप मैं इसको कर पाऊँ। तो जितना भी बड़ा करना है यहाँ से मैं बड़ा इसको कर सकता हूँ एंड इसको बंद करूँगा एंड then text में जाऊँगा एंड इसको मैं कर दूँगा ब्लैक। एंड ब्लैक करने के बाद थोड़ी सी प्रॉपर्टी में छेड़ाखानी करनी पड़ेगी। यहाँ से इसको मैं अपर केस कर दूंगा एंड यहाँ से मुझे इसको थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, बट अगेन मुझे के प्रेस करना पड़ेगा एंड then मैं इसको छोटा कर सकता हूँ। सेंटर कर देंगे एंड यहाँ से इसको थोड़ा सा नीचे लेके आ जाएंगे और एड सम जो हमने लिखा है इसको हम लेके आते हैं इसके ऊपर एंड इसको हम रखेंगे इस सी के ऊपर। एंड यहाँ पे भी हम इसका जो टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ थोड़ी चेंज कर लेते हैं। इसको अपर केस करेंगे सबसे पहले एंड थोड़ा सा बोल्ड भी कर देंगे। तो रेगुलर की जगह मैं इसको कर देता हूँ बोल्ड। तो यहाँ पे ये बोल्ड हो गया, लेकिन अभी ये दिख नहीं रहा है, तो दिखेगा कैसे? एक पैच ले लो आप वाइट कलर का ही, क्योंकि पीछे वाइट है तो मर्ज हो जाएगा, ज़्यादा पता नहीं चलेगा। एंड एड सम को इसके ऊपर लेके आ जाएंगे। तो यहाँ से इसको मैंने अलाइन कर दिया मिड लेवल एंड इन दोनों को मैंने ग्रुप बना लिया और यहाँ पे भी मैंने इसको अलाइन कर दिया। तो हमारा डिज़ाइन रेडी है, बट अब ट्रिक हमारी कैसे होगी वो देखना है। तो ट्रिक के लिए थोड़ा सा और प्लानिंग कर लेते हैं। इसको मैं और को यहाँ पे काट लेता हूँ एंड इसको मैं इस तरीके से यहाँ पे रख देता हूँ एंड यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा इस तरीके से मर्ज कर लेंगे, ग्रुप बना लेंगे एंड सेंटर कर देंगे। अब अनग्रुप करेंगे तो हमारा ये सेक्शन अलग है, ये सेक्शन अलग है। अब हमें लेके आनी है एक पीएनजी। तो पीएनजी मैंने डाउनलोड की थी, सो यहाँ से मैं इस पीएनजी को लेके आ जाता हूँ यहाँ पर। लेकिन इस पीएनजी को हम इस तरीके से नहीं डालेंगे यहाँ पे। पहले मैं इसको सेट कर देता हूँ अपने डिज़ाइन में कि किस तरीके से हमें इसको लेके आना है।
अभी इस तरीके से है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये सारी लेयर्स यानी कि ऐड वाली और ये वाली, ये ऊपर आ जाए। तो कमांड ऑप्शन के साथ मैंने ब्रैकेट प्रेस किया, ऊपर आ गई है। ठीक है, तो ये यहाँ पे भी आ गया। इसको थोड़ा और छोटा कर लो अगर कंफर्टेबल नहीं है डिज़ाइन के साथ। और ये जो नीचे लाइन हमने दी है, यहाँ से मैंने सेलेक्ट किया और इसकी जो कर्निंग है वो मैं थोड़ी सी ओपन कर दूंगा एंड इसको मैं सेंटर भी कर दूंगा। यहाँ से मैंने पकड़ा एंड इसको सेंटर कर दिया। थोड़ा सा नीचे भी लेके आ सकते हैं इसको, यहाँ से पकड़ के मैं इसको थोड़ा सा नीचे भी लेके आ सकता हूँ। ठीक है, तो प्लानिंग हो गई। अब आता है जादू वाला पार्ट। जादू कैसे काम करेगा वो भी देखते हैं। तो सी ओ एल में मैं जाऊँगा, फिल की जगह करूँगा वीडियो, और, और वीडियो यहाँ पे मुझे डालनी है तो चूज़ वीडियो करूँगा एंड और यहाँ पे मैंने एक वीडियो डाउनलोड कर रखी है कुछ इस तरीके के इफ़ेक्ट की, तो मैं इस इफ़ेक्ट को यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा। यहाँ पे ये इफ़ेक्ट आ चुका है, लेकिन ये दिखेगा कैसे वो हम अभी लाइव में भी देख लेंगे। और यहाँ पे भी मैं सेम तरीके से अप्लाई कर दूंगा। सॉलिड की जगह वीडियो एंड वीडियो में जाके यही वीडियो मैं दोबारा यहाँ पे प्लेस कर दूंगा। तो ये वीडियो हमारी यहाँ पे डल चुकी है। कंट्रोल कैसे होगी वो भी मैं आपको ऑटो प्ले ही रखनी है बेसिकली। तो वीडियो की जो प्रॉपर्टीज़ हैं प्रोटोटाइप में आती हैं, ऑटो प्ले रखेंगे एंड लूप में रखेंगे, लूप में चलती रहेगी। अगर कोई म्यूजिक भी होता तो वो भी यहाँ पे आ जाता। अब हमारा एक पार्ट बचता है, ये थोड़ी सी मूवमेंट इसकी भी थी, ये जो मॉडल है इसकी मूवमेंट है, तो इसकी मूवमेंट कैसे होगी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसको मैं कॉपी करके बाहर ले आता हूँ एंड बाहर लाने के बाद मैंने इसको बना दिया कंपोनेंट एंड वेरिएंट ऐड कर दिया इसमें। अब वेरिएंट कैसे काम करेगा, तो बेसिकली इंट्रैक्शन पे जाते हैं और इंट्रैक्शन में इनको दोनों को कनेक्ट करते हैं, लेकिन इस बार रहेगा आफ्टर डिले। आफ्टर डिले में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा टाइम दे दिया है एंड इंस्टेंट की जगह स्मार्ट एनिमेट कर दिया है। और यहाँ पे भी मैं इसको रिवर्स दे के यही प्रॉपर्टी दूंगा आफ्टर डिले। इसका मतलब यह है कि ये टाइम के हिसाब से चलेगा, इसमें कोई भी ट्रिगर मैं नहीं लगा रहा हूँ, कोई क्लिक नहीं होगा, बट ये ऑटोमेटिकली चीज़ें चलती रहेंगी। अब मैं थोड़ा सा इस वाले को बड़ा कर देता हूँ एंड बड़ा करने के बाद एक बार असेट में जाएंगे एंड इसका प्रीव्यू देखेंगे। यहाँ पे मैं इसको लेके आ चुका हूँ और इससे मुझे इसको रिप्लेस करना है, तो कंट्रोल एक्स मैंने कर दिया, कमांड एक्स, और इसकी जगह पे पेस्ट कर दिया, सो that हमारी प्लेसिंग तो एटलीस्ट सेम हो जाए। इस वाले को मैं अभी डिलीट कर देता हूँ एंड यहाँ पे इसको मैं इस तरीके से रख देता हूँ, तो ओवरलैपिंग भी आ गई, बढ़िया मस्त बन गया। एंड यहाँ पे इसको हम प्रीव्यू देखेंगे कैसे काम कर रहा है। तो यहाँ से मैं जाता हूँ प्रीव्यू पे। सो प्रीव्यू में आप देखोगे बहुत ही परफेक्टली काम कर रहा है। ये अभी झटके से चल रही हैं चीज़ें, यहाँ पे आप देख रहे हो। तो इसमें आपको थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ चेंज करनी पड़ेंगी अपने कंपोनेंट में। तो कंपोनेंट में किस तरीके से चेंज होगा, ज़ीरो एम एस में अगर इसको कर दूँ, वन एम एस मैंने इसको कर दिया एंड यहाँ पे भी मैं वन एम एस कर दूंगा। जो दूसरा वाला है हमारा, इसमें भी वन एम एस कर दूंगा। और यहाँ पे टाइम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, इसको मैं कर देता हूँ वन थ्री या टू सेकेंड मैं इसको कर देता हूँ। अब इसका एक बार प्रीव्यू देखते हैं किस तरीके से ये वर्क कर रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पे बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। एक जगह पे हमने 2000 एम एस दे दिया, लेकिन सेकंड प्लेस पे हमने शायद ये नहीं दिया है, तो इसकी भी स्पीड आप कंट्रोल कर पाओगे। तो यहाँ से मैं इसको भी टू एस दे देता हूँ, यानी 2000 एम एस मैं यहाँ पे दे देता हूँ। अब अगर आप देखोगे तो कंसिस्टेंसी बिल्कुल रहेगी और ये अमेजिंग सा लेआउट आपके लिए बनके तैयार हो जाता है। और ऐसा ही प्रोटोटाइप आप क्रिएटिव से क्रिएटिव क्लाइंट के साथ शेयर कर सकते हो। बहुत ही इंप्रेसिव रहेगा और डेफिनेटली आपको भी लोग अप्रिशिएट करेंगे। और आपको भी लगता है कुछ अप्रिसिएशन देना चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेआउट कैसा लगा। आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आई बिलीव कि ये कॉन्सेप्ट आपको पसंद आया हो, वो सारे ट्रिक्स आपको अच्छी लगी हों। एंड अगर आप ऐसे ही और भी लेआउट चाहते हो, कुछ क्रिएटिविटी अगर आपके भी माइंड में है, तो you can share your opinion in comment box. और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर कर दें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को। Thank you so much.